दोस्तों ये डिवाइस है Xiaomi Redmi Note 10 Pro Max और आज इस वीडियो में AMOLED and live wallpapers को लेकर करते हैं थोड़ा एक्सप्लोर। अच्छे वॉलपेपर्स लगाना फ़ोन में सभी को पसंद है, एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो जाता है जितना अच्छा आप वॉलपेपर यूज़ करते हो अपने डिस्प्ले के ऊपर। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं Redmi Note 10 Pro Max के डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर्स में कहाँ पर लाइव वॉलपेपर्स होते हैं। तो सबसे पहले आपको होम स्क्रीन पर डबल फिंगर से पिंच करते हुए वॉलपेपर का सेक्शन मिल जाएगा। वहाँ पर जाने के बाद आपको एक न्यू स्क्रीन ओपन होती है, उसमें आपको सेंटर में जो वॉलपेपर लिखा हुआ है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद जितने भी वॉलपेपर्स आपको इसमें दिखेंगे सारे के सारे वो लाइव वॉलपेपर्स ही होंगे। इन्हीं के बीच में आपको छोटे छोटे टैब्स में कुछ कैटेगरी के नेम्स मेंशन्ड होंगे, तो उस टैब को जब आप क्लिक करोगे तो उसमें वो पर्टिकुलर कैटेगरी के वॉलपेपर्स होंगे, तो इसको भी आप थोड़ा एक्सप्लोर कर सकते हो। अब जितने भी आपको वॉलपेपर्स पसंद होंगे उनको डाउनलोड कर लेना, और जब एक बार आप डाउनलोड कर लोगे तो ये सारे वॉलपेपर्स जाते हैं माई फाइल्स में। वॉलपेपर के सेक्शन के अंदर एक ऑप्शन होता है नीचे लास्ट में माई फाइल्स, तो चलो मैं आपको वहीं पे ले चलता हूँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ जितने मैंने डाउनलोड कर रखे हैं वो सारे वॉलपेपर्स माई फाइल्स के अंदर। गाइस my files के अंदर जैसे आप जाओगे तो माई लाइव वॉलपेपर्स करके एक टैब है, उसी टैब पे आपको क्लिक करना है। उसके अंदर वो सारे ही डाउनलोडेड वॉलपेपर्स हैं जो आपने यहाँ से डाउनलोड कर रखे हैं। तो बेसिकली सारे कलेक्शन आपको वहीं दिखेंगे, जैसे यहाँ पे आपको मेरे कलेक्शन दिख रहे हैं। एक अच्छी बात क्या लगी गाइस इस MI के वॉलपेपर्स में कि इनकी क्वालिटी अच्छी है, ओरिजिनल क्वालिटी है, HD quality है। जब आप इसको होम स्क्रीन पे लगाते हो तो दिखने में बहुत अच्छा लगता है मोबाइल। और मैंने जितने डाउनलोड करे हैं मैंने वो बेसिकली डार्क वॉलपेपर डाउनलोड करे हैं या फिर जिनके कलर रिच हैं वो डाउनलोड करे हैं, क्योंकि AMOLED display है और दिखने में बहुत अच्छा लगता है। और गाइस स्टार्टिंग में जो फिश वाला वॉलपेपर था वो एक थर्ड पार्टी वॉलपेपर है, उसकी लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको अगर यूज़ करना है तो आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। और गाइस कुछ एप्लीकेशन मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा आपको प्ले स्टोर पे, जो कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, तो वहाँ पे आपको डार्क AMOLED wallpapers का कलेक्शन बहुत अच्छा मिलेगा। लेकिन हाँ एक चीज़ होगी कि आपको उस एप्लीकेशन में एड्स ज़रूर मिलेंगे, लेकिन हाँ उनके जो वॉलपेपर्स का कलेक्शन है वो बहुत अच्छा है। और एक अच्छी बात क्या है कि जितने भी वॉलपेपर्स आपको उस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में मिलेंगे वो सारे ही असली ओरिजिनल क्वालिटी में रहेंगे, 4K 5K ऐसी क्वालिटी में आपको वो वॉलपेपर्स मिलेंगे। तो एक बार आप उसको भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके लिंक चेक कर लेना। तो गाइस यही थी वीडियो, वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कर देना। Redmi Note 10 Pro Max के रिलेटेड और भी वीडियोस आएंगी चैनल पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।
तो कैसी लगी वीडियो मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। कुछ क्वेश्चन है माइंड में तो बिल्कुल कमेंट करके पूछ लेना। वीडियो पसंद आई हुई तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ये जो दो वीडियो सजेशन में आ रही है इन दोनों को भी ट्राई आउट जरूर कर लेना। तो गाइस यही थी वीडियो। मेरा नाम है रौनक, आप देख रहे थे Extreme TechForce. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।